क्या सच में 5G नेटवर्क गेम चेंजर साबित होगा? आइडिया एंड वोडाफोन मतलब VI को स्टेबल रखने के लिए 5G नेटवर्क के साथ। यहाँ पे बात करी जाए तो VI ने फाइनली एक ऑफिशियल न्यूज़ के दौरान कहा कि हम जल्दी अपना 5G ऑफिशियली लॉन्च करने वाले हैं। क्या दूसरा सवाल उठता है कि आपको अनलिमिटेड 5G डेटा के साथ मिलेगा प्लान, वो उससे बड़ा सवाल है। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो VI जिस तरीके की मैक्स अमाउंट ऑफ लॉस झेल रहा है, उस कंडीशन में बात की जाए तो बहुत कुछ वैसे तो बात करने के लिए, जैसे कि फाइनेंशियल कंडीशन को पे चले तो वो एक उनका अपना पर्सनल मैटर है, उन्हें छोड़ देते हैं। यहाँ पे बात करी जाए तो सब्सक्राइबर 5G लॉन्च होने के बाद एटलीस्ट सब्सक्राइबर स्टेबल और VI के साथ रहते हैं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले होगा, क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो पिछले तीन मंथ में VI ने तेरह लाख पचास हज़ार सब्सक्राइबर खो दिए और ऊपर से बात की जाए तो 22 सर्कल में से 17 में कंटिन्यू लॉस चल रहा है और वहाँ पे हिस्सेदारी खोने की कगार पे खड़ा हुआ है। तो यहाँ पे बात करी जाए तो condition of Vi 5G network क्या आपको इंडिया में देखने के लिए मिलती है और VI ऑफिशियल लॉन्च करता है तो आपको कौन सी स्टेट और कौन सी सिटी में सबसे ज़्यादा मैक्सिमम VI के 5G लॉन्चेस देखने के लिए मिलेंगे। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए। और आपको जानना हो कि आपकी लोकेशन में अभी जियो या एयरटेल 5G आया है या नहीं आया, कितना टाइम लगेगा, तो आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ईजिली हम आपको बता देंगे डिटेल। यहाँ पर बात करी जाए तो Vi 5G नेटवर्क सिचुएशन की, तो सबसे पहले बात करें जहाँ बड़े बिग लॉन्चेस आपको स्टेट में देखने के लिए मिलेंगे। पंजाब की बात करें, दिल्ली में आपको एरिया वाइज लॉन्चेस देखने के लिए मिलेंगे। केरला में बात करें अच्छे लॉन्चेस देखने के लिए मिलेंगे जैसे Vi 5G लॉन्च करता है। गुजरात की बात करें और आंध्र प्रदेश की बात करें, मेन यूपी था, यूपी में बहुत ज़्यादा लॉन्चेस देखने के लिए नहीं मिलेंगे। गाजियाबाद नोएडा के साथ बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है, लेकिन बात की जाए तो अभी आपको बिग लॉन्चेस देखने नहीं मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर बात करी जाए तो अभी आपको फर्स्ट फेस में Vi 5G का डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से अनाउंसमेंट करता है और क्या नया चेंज आपको देखने के लिए मिलता है। बात करें प्लान डिटेल की, क्या 4G डेटा पे ही 5G अनलिमिटेड डेटा मिलेगा, तो कंपटीशन रखना है एयरटेल आइडिया से तो, तो अनलिमिटेड ही देना पड़ेगा, मजबूरी है। लेकिन उस पर प्राइस टैग लगा के लेके आते हैं तो फिर वही एक कंडीशन कि लोग और ज़्यादा अनस्टेबल होंगे और फिर मूव करेंगे आइडिया या जियो पे। आइडिया के साथ थोड़ी सी प्रॉब्लम है, वो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो जियो ट्रू 5G नेटवर्क के साथ आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिलती और आप ट्रूली अनलिमिटेड डेटा 5G यूज़ कर पाते हैं। यहाँ पे बात करी जाए तो फाइनेंशियल कंडीशन की VI की, तो सबसे पहली बात कि हम तब पे कर रहे हैं किसी कंपनी को तो हमें उसकी फाइनेंशियल कंडीशन पे इतना ध्यान नहीं देना चाहिए, क्योंकि आप सर्विस के लिए एटलीस्ट पैसे पे कर रहे हैं। ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।